हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका @informationgyan और nios geography की क्लास पे। ठीक है, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारा पिछला कुछ बच गया था, कुछ टॉपिक्स हमारे रह गए थे, तो वो मैं चाहता था कि अगली वीडियो में कवर अप हो, तो इसलिए मैंने दूसरी वीडियो बनाई क्योंकि वीडियो फिर ज़्यादा लंबी हो जाती है। ठीक है, तो आज इस वीडियो में हम आगे की जो प्रोसेस है, जितने भी टॉपिक्स बचे हैं वो सारे देखेंगे, पढ़ेंगे उनके बारे में थोड़ा डिटेल में। ठीक है, तो आप उस वीडियो जो पहली वीडियो डाली हुई है वो प्लेलिस्ट में ऑलरेडी पड़ी है, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहाँ से भी आप उसे इजीली रीच आउट कर सकते हैं। ठीक है, और वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। ठीक है, प्लेलिस्ट पर, चैनल पर जाइए, प्लेलिस्ट पर जाइए, तो वहाँ पर भी आपको ईजिली प्राप्त हो जाएगी। ठीक है, आज इस वीडियो में आगे के टॉपिक्स हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर, Facebook पर और, और यूट्यूब पर भी आप मुझे मुझसे अपने सवाल वगैरह पूछ सकते हैं। ठीक है, और Telegram पर भी। ठीक है, तो उसके सबके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, तो वहाँ पर जाकर आप क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को चालू करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त अरुण। देखिए, चैप्टर नंबर टू है ये, हम चैप्टर नंबर टू पढ़ रहे हैं और पार्ट टू पढ़ रहे हैं। ठीक है, ऑलरेडी हमने अर्थ के इंटीरियर के बारे में और जितने भी टाइप्स ऑफ रॉक्स हैं, material पाया जाता है अर्थ पर, वो सारी चीज़ें हमने हमारे प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर ली हैं। तो इस वीडियो से चालू करते हैं हम वेदरिंग। क्या होती है वेदरिंग? ठीक है, वेदरिंग का मतलब होता है, अगर सिंपल वे में बताऊं तो स्खलन, स्खलन बोलते हैं। ठीक है, अब वेदरिंग की अगर इंग्लिश में डेफिनेशन देखी जाए, degradation and decomposition of rocks is refer to as weathering. ठीक है, सिंपल वे में आपकी बुक में भी यही सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, बट मैंने थोड़ा सा सिंप्लीफाइड कर दिया, तो यहाँ से आप इजीली पढ़ सकते हैं। ठीक है, बुक भी पढ़ सकते हैं, बुक का ही आपका मैंने नोट्स बना कर दे रहा हूँ आपको डायरेक्टली nios की ट्वेल्थ क्लास की बुक। ठीक है, अब इसमें वेदरिंग का मतलब क्या होता है? वेदरिंग का मतलब आपको पता चल गया कि अगर कोई भी एक पेरेंटल रॉक है, जस्ट अ सेकेंड मैं एक खाली पेज ले लेता हूँ। ठीक है, अब मानकर चलिए ये एक पेरेंटल रॉक खड़ी है। ठीक है, अब यहाँ से यहाँ से क्या हो रहा है कि पानी वगैरह भी गुजर रहा है उसके साइड में से, साइड में से पानी वगैरह गुजर रहा है, और कुछ भी कोई भी एक एक्शन ऐसा हो रहा है जिससे कि जो इसका material है ना, वो कहीं ना कहीं इसके उस जो एजेंट है वेदरिंग के, उनके कांटेक्ट में आ रहा है, और जिससे क्या हो रहा है, ये जो material है इनके एजेंट के साथ, ये जो वेदरिंग के एजेंट है इनके साथ जाकर दूसरी जगह पर इकट्ठा हो रहा है, तो इसी को बोलते हैं वेदरिंग। अब एजेंट कौन से हैं, जैसे कि एयर हो गया, ठीक है, विंड जिसे हम बोलते हैं विंड हो गया, वाटर हो गया, ओशन करंट हो गया, और जो क्लाइमेट हो गया, वो भी वेदरिंग में कहीं ना कहीं अपना जो रोल है वो काफ़ी अच्छे तरीके से निभाता है। तो इसको बोलते हैं वेदरिंग। अब वेदरिंग भी तो काफ़ी प्रकार के होती है। अब वेदरिंग कितने प्रकार की होती है वो भी देख लेते हैं। वेदरिंग अगर देखा जाए तो तीन प्रकार की होती है। पहली होती है फिजिकल, ठीक है, दूसरी होती है केमिकल, और तीसरी होती है बायोटिक।
ठीक है, ये वेदरिंग होती है। वेदरिंग तीन कर, तीन प्रकार की, फिजिकल, केमिकल एंड बायोटिक, ठीक है। अब वेदरिंग में जो फोर्सेस काम करती हैं ना, वो एक्सोजेनेटिक फोर्सेस काम करती हैं, क्योंकि यहाँ पर सब सारी जितनी भी वेदरिंग की प्रोसेस हो रही है, स्खलन जितना भी हो रहा है, वो अर्थ की क्रस्ट के ऊपर हो रहा है, जो ऊपरी भाग है, ठीक है, जो कहीं ना कहीं एनवायरनमेंट में विजिबल है, ना कि अर्थ के अंदर, ठीक है। अर्थ के अंदर जो वेदरिंग होगी वो एंडोजेनेटिक वेदरिंग होगी, ठीक है, वो ऑब्वियस में होती ही नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर, यहाँ पर जो वेदरिंग होती है उसे बोलते हैं एक्सोजेनेटिक फोर्सेस, क्योंकि यहाँ पर एक्सोजेनेटिक फोर्सेस काम करती हैं, जैसे कि विंड हो गया, वाटर हो गया, रेन हो गया, ठीक है, और आपने लैंडस्लाइड भी देखा होगा, कभी अर्थक्वेक हो गया, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर वेदरिंग के काफ़ी सारे एजेंट्स आ जाते हैं जो कहीं ना कहीं एक तरीके से काम करते हैं, एक particular material of the rock को उठाकर दूसरी जगह पर ट्रांसपोर्ट कर देना, उसी को बोलते हैं वेदरिंग। अब देख लेते हैं थोड़ा सा अंदर जाकर, कोर में जाकर कि physical weathering किस प्रकार की होती है। देखिए सिंपल डेफिनेशन अगर यहाँ पर मैं बात करूँ तो यहाँ पर रॉक्स को छोटे-छोटे पार्टों में डिवाइड कर दिया जाता है बिना किसी केमिकल चेंज के। जैसे कि कोई भी अगर ये वाली रॉक देखिए, यहाँ पर मैंने इमेज भी डाल रखी है, ये रॉक है, ये एक रॉक है, इसमें कोई भी केमिकल कॉम्पोजिशन में इसकी में चेंज नहीं हुआ है, बट फिर भी यहाँ पर वेदरिंग हो रही है, ठीक है, क्योंकि आपने देखिए एक छोटे-छोटे पार्ट जो खिले हुए हैं, जस्ट अ सेकेंड, ये जो पार्ट्स खिले हुए हैं देख रहे हैं आप, तो ये जो खिले हुए हैं कहाँ से हुए, किस लिए हुए, कोई आ, इंसान ने तो आकर ये करने दिए हैं, ठीक है, तो इसीलिए ये कहीं ना कहीं यहाँ पर जो एजेंट्स हैं वेदरिंग के, उन्होंने यहाँ पर काम करा है और इसीलिए ये वेदरिंग हुई है। ये जो पार्ट है, रॉक्स आपस में दोनों तरफ से खुल गई हैं, चटक गई हैं, फिर उसके बाद जो चटकने के बाद जो इनके पार्टिकल्स थे ना, वो फिर उन एजेंट्स के कॉन्टैक्ट में और वहाँ से फिर वो पार्टिकल्स ने क्या करा, इन, इन ये जो पार्टिकल थे यहाँ से उठकर कहीं और चले गए, ठीक है, उन एजेंट्स के साथ। तो इसलिए यहाँ पर ये छेद वगैरह, ये जो जगह है, स्पेस वगैरह क्रिएट हो चुका है, ठीक है। अब ये होता क्यों है, आपने देखा होगा राजस्थान की अगर हम बात करें, राजस्थान की छोटी अगर किसी भी प्लेस की बात कर लें तो आपने एक पत्थर लेते हैं, ठीक है, कोई भी पत्थर देखिए यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ, जस्ट अ सेकेंड। देखिए यहाँ पर मानकर चलिए एक रॉक है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ, राजस्थान में, राजस्थान की बात कर लेते हैं क्योंकि हमारे यहाँ तो राजस्थान ही है, हमारे यहाँ पर जो मरुस्थल है उसका नाम क्या है, थार मरुस्थल, ठीक है, थार डेजर्ट। अब यहाँ पर क्या होता है, रात को टेम्परेचर जो होता है वो बहुत ही ठंडा हो जाता है, बहुत ठंडा, like below ten degree Celsius, below ten degree Celsius तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा ठंड हो जाती है। मगर वहीं पर दिन में क्या होता है, टेम्परेचर 75 डिग्री सेल्सियस पहुंच जाता है, इवन 60 डिग्री सेल्सियस पहुंच जाता है। अब ये जो टेम्परेचर में वेरिएशन है ना, एकदम से जो टेम्परेचर है वो तो बढ़ जाता है और एकदम से ही टेम्परेचर गिर जाता है। अब ये जो बढ़ावट है और गिरावट है, यही कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबल है एक जो पर्टिकुलर रॉक होती है ना उसके कॉन्ट्रैक्शन में और फिर उसके क्या नाम है एक्सपेंशन में, ठीक है। अब मानकर चलिए ये जो रॉक है पर्टिकुलरली, रात को टेम्परेचर हुआ बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत कम टेम्परेचर हुआ, तो क्या होगा, क्या होगा फिर? देखिए यहाँ पर समझिए, मैंने यहाँ पर एक चित्र डाल रखा है, जस्ट अ सेकेंड। ये देखिए यहाँ पर इंसुलेशन हुआ, यहाँ पर धूप पड़ी, दिन में बहुत ज़्यादा गर्मी हुई, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर एक प्रकार का ये material था, यहाँ पर एक्सपेंशन हुआ, ये फिर रॉक क्या करेगी, फूल जाएगी। ग्रेनाइट की रॉक, कोई भी रॉक ले लीजिए, फूल जाएगी। फिर रात को बहुत ज़्यादा ठंड पड़ जाती है। अब जब आपने कोई भी अगर एक्सपेरिमेंट करा है कभी भी, अगर कोई भी पर्टिकुलर एक रॉक लीजिए या कोई भी गिलास लीजिए कांच का, उसमें अगर आप उसे बहुत ज़्यादा गर्म कर देंगे, फिर उसके बाद तुरंत ही उस तुरंत की तुरंत ही उसे अगर बर्फ़ के पानी में, ठंडे पानी में डालेंगे तो वो चटक जाएगा और टूट जाएगा। तो वही चीज़ तो यहाँ पर हो रही है। अब ये चटक कर इसके जो पार्टिकल्स हैं नीचे बिखर जाते हैं, फिर ये दूसरी जो, अ, प-, एजेंट्स हैं वे-, अ, वेदरिंग के, जैसे कि विंड हो गया और वाटर हो गया, वो इनको कैरी कर कर अपने साथ आगे ले जाते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही होती है वेदरिंग, ठीक है। तो यहाँ पर भी मैंने यही लिख रखा है, This high uh, diurnal range of temperature causes successive expansion and contraction of the rocks which tend to enlarge the joint. Joint को enlarge कर देता है, बढ़ा देता है, और जिससे कि फाइनली रॉक्स का डिसइंटीग्रेशन हो जाता है, ठीक है। ये ब्लॉक जो होते हैं, बड़े-बड़े ब्लॉक जो होते हैं, उनका डिसइंटीग्रेशन हो जाता है और वो छोटे-छोटे पार्ट्स में, जैसे कि यहाँ पर ये हो गया, ये हो गया और ये हो गया, ये पार्ट्स में बिखर जाते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही होता है। अब इसमें physical weathering में भी एक एक्सफोलिएशन होता है, जिसका जो मैंने अभी आपको यहाँ पर समझाया है, ठीक है। आपने एक पिक्चर देखी होगी, मैंने यहाँ पर शायद डाली नहीं है, आई फॉरगॉट। महाबलीपुरम आप डालिएगा, महाबलीपुरम में एक रॉक पाई जाती है, ठीक है। आप उस रॉक को देखेंगे ना, वो खाली यूँ टिकी हुई है, यूँ एक धरती पर एक जो पोर्शन है ना उसका टच कर रहा है, ठीक है। अब इसके चारों ओर भी तो रॉक होगी कहीं ना कहीं, अब वो कहाँ गई, वो कहाँ गई, वो वेदरिंग के कारण ही वेदर हो गई, ठीक है, वेदर हो गई और वो इ-, इतनी बड़ी रॉक बची है बस, उसके आसपास की सारी की सारी वेदर्ड हो गई रॉक और कुछ नहीं बचा, ठीक है। और वो किस लिए हुआ, जस्ट इसी की वजह से, एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन। फिर उसके बाद ये वेदर्ड material आ जाता है, ठीक है, तो नीचे का हिस्सा बच जाता है, ठीक है। ऐसे ही जो कृष्णा का लड्डू है ना, वो भी वहाँ पर भी ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। And those near Jabalpur और मदान महाल हिल्स, महल हिल्स, ठीक है। तो आप अगर ये डालेंगे ना example, then you will get to know, you will see exactly real images, ठीक है। अब यहाँ पर यही सारी चीज़ें होता है, पील हो जाती है एक तरीके से, जो जब आप प्याज को छीलते हैं ना, एक अनियन को छीलते हैं, तो उसके जो छुक्कल वगैरह एक उतारते हैं ऊपर से, फिर एक उतारा फिर दूसरा उतारा, तो उसी तरीके की तो यहाँ पर वेदरिंग हो रही है, ठीक है। आपको समझ में आया, एक्सफोलिएशन बोलते हैं इसको, एक्सफोलिएशन। और physical weathering में भी यही होता है, physical weathering में एक्सफोलिएशन भी आती है, ठीक है। और physical weathering में फर्स्ट एक्शन भी आता है। फर्स्ट एक्शन में यह होता है कि वैलीज जो होती हैं, बड़े-बड़े जो पहाड़ होते हैं, वहाँ पर देखा होगा आपने जो पत्थर पड़े रहते हैं, तो उनमें क्या होता है, रात को जो टेम्परेचर है वो जीरो डिग्री से भी नीचे चला जाता है। यानी अब मानकर चलिए वहाँ पर क्या होता है, वो बड़े-बड़े जो ऊंचे-ऊंचे पहाड़ होते हैं वहाँ पर अगर कोई पत्थर रखा है इस तरीके का, ठीक है, अब इनमें वहाँ तो ह्यूमस की जो कंडीशन है वो बहुत ज़्यादा रहेगी, यानी ह्यूमस बहुत ज़्यादा रहेगी वहाँ पर, पानी यानी सांद्रता, ठीक है। अब वहाँ पर जो ह्यूमस है उस वो जो है ना रॉक्स के बीच में जो दरारें होती हैं ना उसमें फंस जाती हैं, ठीक है। वहाँ पर भी सेम ही प्रोसेस चलती है, कॉन्ट्रैक्शन एंड एक्सपेंशन। अब क्या हुआ कि रात को क्या हुआ, जब सुबह को तो पानी बन जाती है ये रॉक, ठीक है, ये जो, अ, अ, पानी है ये सुबह को तो पानी के त-, उसमें फॉर्म में रहता है, मगर रात को क्या होता है जब टेम्परेचर जीरो डिग्री से भी नीचे चला जाता है ना, तो उस वक्त ये जो पानी है ना मेल्ट हो जाता है। मेल्ट हो जाता है तो फिर जब ये मेल्ट हो जाता है, सॉरी जम जाता है, फ्रीज हो जाता है, फ्रीज हो जाता है, बर्फ़ का रूप ले लेता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर, ठीक है, अभी तो ये छोटे-छोटे जॉइंट्स हैं, छोटे-छोटे जॉइंट्स हैं, ये पतले-पतले जॉइंट्स हैं, मगर जब ये जो एक्शन है freezing and melting, freezing and melting, freezing and melting inside the joints, जब ये एक-, ये जो एक्शन है ये रिपीटेडली होता है ना, हर रात हर दिन, हर रात हर दिन, तो एक समय के बाद ये जॉइंट्स जो है ना एनलार्ज हो जाते हैं, बड़े हो जाते हैं और ऐसे बन जाते हैं बड़े-बड़े जॉइंट्स, ठीक है। फिर इसके बाद क्या होगा, फिर इसके बाद तो यही होगा ना कि जो मटेरियल है इनके बीच में वो वेदर्ड हो गया पानी के साथ और हवा के साथ, उसके बाद इनके बीच में जितनी भी चीज़ें बचेंगी, क्योंकि आपने देखा होगा, मानकर चलिए आपने एक पर्टिकुलर, पर्टिकुलर एक, अ, सब्सटेंस लिया, एक मटेरियल लिया है, जस्ट लाइक एक रॉक लिया है, उसको आप पानी में भिगो कर रखेंगे, फिर उसके बाद आप उसे सुबह को ले जाकर धूप में रख देंगे, फिर उसके बाद अगर यही चीज़ अप्लाई करेंगे ना काफ़ी दिनों तक, तो वो कहीं ना कहीं बहुत कमज़ोर पड़ जाएगी। कमज़ोर पड़ने के बाद जब उसे हवा में आप तेज़ी से रखेंगे ना और कहीं भी पानी के बहाव के कांटेक्ट में लेकर आएंगे, तो वो उसका जो मटेरियल है ना रॉक का, वो कहीं ना कहीं पानी के साथ ही चल देगा, ठीक है, वो बहने लगेगा पानी के साथ। तो यहाँ पर भी सेम ही एक्शन अप्लाई होता है, यहाँ पर भी सेम ही चीज़ें होती हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो एक्शंस है ना, जो रॉक्स है, उनको आपस में तोड़ देते हैं, उनके बीच में जॉइंट्स दरार ले आते हैं, फिर उसको उनको फ्रैगमेंट कर देते हैं अलग-अलग, ठीक है। यहाँ पर मैंने यही लिखा है, one of the most important physical weathering process in cold climate. Cold climate पहाड़ों वाले इलाके में, चाहे वो पहाड़ों वाला इलाका हो या कोई भी इलाका हो, ठीक है, वहाँ पर जो कोल्ड क्लाइमेट होना चाहिए, ठीक है। अब the alternate freezing and melting, melting of water inside the joints of the rock split them into fragment, यही सारी चीज़ें लिख रखी है मैंने, ठीक है, ईजिली, ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। अब दूसरे प्रकार की जो वेदरिंग होती है वो होती है chemical weathering, ठीक है, chemical weathering. अब chemical weathering अगर मैं आपको समझाऊं, एक तो होती है ऑक्सीडेशन वेदरिंग और दूसरी होती है कार्बोनेशन वेदरिंग, ठीक है। अब सॉरी, और एक होती है हाइड्रेशन वेदरिंग, ठीक है। chemical weathering में यही सारी चीज़ें होती हैं, और तीसरी होती है हमारी biotic weathering, वो आप ये पढ़ेंगे हम, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम ऑक्सीडेशन की बात करें तो कहीं ना कहीं यहाँ पर केमिकल चेंज है ना वो होने वाला है। जस्ट लाइक मैं आपको अगर एग्जांपल दूँ, आपने देखा लोहा, लोहा अगर आप उसको पानी की अगर कांटेक्ट में ले आएंगे और उसके बाद उसे जो है ना यूं ही छोड़ देंगे और फिर वो हवा के कांटेक्ट में आएगा, एयर के कांटेक्ट में आएगा, तो कहीं ना कहीं ऑक्सीडेशन होगा ना, वहाँ पर जंग लग जाएगी, जंग लग जाएगी, उसके बाद वो जो है ना लोहा जो है वो कहीं ना कहीं कमज़ोर पड़ जाएगा। तो यही है केमिकल एक्सचेंज, ठीक है। केमिकल कॉम्पोजिशन में चेंज आ जाता है, फिर उसके बाद चीज़ें कमज़ोर पड़ने लग जाती हैं। ऐसे ही हमारी धरती पर भी ऐसी बहुत सारी रॉक्स हैं जिनमें कहीं ना कहीं जो केमिकल्स यानी आयरन की जो मात्रा है काफ़ी ज़्यादा पाई जाती है, जिससे कि केमिकल एक्सचेंज होता है, केमिकल रिएक्शन होता है। केमिकल रिएक्शन के कारण जो रॉक्स है ना वो ऐसे दिखने लग जाती हैं, फिर वो वेदर्ड होने लग जाती हैं, ठीक है। आपको समझ में आ रहा है ना, ठीक है। Iron oxide formation is an example of oxygen related weathering, oxygen के साथ होने वाली वेदरिंग, ठीक है। कहीं ना कहीं फिर ये जो इन ये जो रॉक्स हैं इनके अंदर आयरन पाया जाता है, तब इनके ऊपर जब पानी पड़ता है, वर्षा होती है, वर्षा होने के बाद जब ये हवा के कॉन्टैक्ट में आते हैं तो उसके बाद इनके अंदर वेदरिंग होती है, फिर ये रॉक जो है कहीं से ऐसी चटकी सी निकल जाती है, कहीं से इनकी पपड़ी सी छूटने लग जाती है। आपको समझ में आ गया, ठीक है। अगर नहीं आया तो दोबारा समझिए, वीडियो को रिपोर्ट रिपीट कीजिए, ठीक है। अब चलते हैं आगे। अब कार्बोनेशन की बात करें, ठीक है। कार्बोनेशन में क्या होता है कि यहाँ पर रेन वाटर में काफ़ी ज़्यादा रेन वाटर जो होता है ये लाइमस्टोन है, लाइमस्टोन, ठीक है। लाइमस्टोन ईजिली किसी के भी कॉन्टैक्ट में आने के बाद क्या होता है, लाइमस्टोन रॉक जो होती है वो ईजिली वेदर्ड हो जाती है, खासकर एसिड के कॉन्टैक्ट में। आपने देखा होगा आज के समय पर जो एसिडिक रेन है वो बहुत ज़्यादा हो रही है, जहाँ पर लाइमस्टोन रॉक रॉक पाई जाती है वहाँ पर ये कार्बोनेशन जो वेदरिंग है वो होना बहुत ज़्यादा लाजमी है, बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है, वहाँ पर, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि जो एसिड रेन है वो नीचे पड़ती है, नीचे पड़ती है तो फिर वो बहती है, बहती बहने के साथ साथ फिर जो एसिड रेन का यानी जो वाटर है, रेन वाटर जो है वो इनके कांटेक्ट में, ये लाइमस्टोन जो रॉक है उसके कांटेक्ट में आता है। अब उस वाटर में एसिडिक जो कॉन्सेंट्रेशन है वो होती है, तो उसकी वजह से लाइमस्टोन के साथ रिएक्शन करता है और उसके बाद क्या होता है आप देख ही रहे हैं सामने, ऐसे छेद छेद से बन जाते हैं, छिद्र, होल और स्पोर्स बोलते हैं ना, ठीक है। तो ये बन जाते हैं, इसी को बोलते हैं कार्बोनेशन। समझ में आया आपको? ईजिली यहाँ पर मैंने आपको डेफिनेशन भी दे रखी है। This this type of breakdown of rocks is called carbonation, ठीक है। अब आगे चलते हैं, अब हाइड्रेशन की बात करें। अब हाइड्रेशन में देखिए यहाँ पर कुछ और नहीं है। आपने देखा होगा जो पहाड़ी इलाके होते हैं वहाँ पर जो ना लैंडस्लाइड बहुत ज़्यादा होती रहती हैं। अब लैंडस्लाइड होती क्यों है? लैंडस्लाइड इसीलिए होती है, मानकर चलिए एक पहाड़ है इसी तरीके का, इसी तरीके का पहाड़ है। अब इसमें क्या हुआ कि यहाँ पर बारिश हुई, ऊपर ऊपर बारिश हुई बहुत ज़्यादा। अब इसके बाद इस पहाड़ ने जो है ना बारिश का पानी सोख लिया, बारिश का पानी सोख लिया तो जो ये मिट्टी है, इसके अंदर की जो मिट्टी है कहीं ना कहीं फोकी हो गई, सॉफ्ट हो गई। सॉफ्ट होने के बाद धीरे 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 जब पानी की जो कॉन्सेंट्रेशन है ना बहुत ज़्यादा हो जाएगी, यानी ये जो पहाड़ है जब ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब कर लेगा ना तो इसकी मिट्टी फिर कटने लगेगी, और फिर इसी से होती है हाइड्रेशन वेदरिंग। फिर ये जो मिट्टी है ना फिर वो पानी के साथ बहने लग जाएगी, तो इसी को बोलते हैं hydration weathering. You got it? ठीक है, सिंपल भाषा में, ठीक है। अगर आपको रिलेट करना है तो आज के समय में हिमालय से रिलेट कर लीजिएगा आप। हिमालय में सबसे ज़्यादा लैंडस्लाइड होती है। आप एक काम कीजिएगा, क्या मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जब आप इन्हें एक जो गमला लेंगे ना, गमला, ये फ्लावर पॉट, ठीक है, जिसमें आप पौधे वगैरह लगाते हैं फ्लावर के, तो उसे लीजिएगा आप और यहाँ पर छेद वगैरह कर दीजिएगा। उसके बाद जो है ना आप इसमें पानी भरिएगा, यहाँ तक मिट्टी भरिएगा और उसके बाद इसमें पानी भरिएगा। अब पानी के साथ ये मिट्टी रिसने लग जाएगी इसी के साथ साथ, देखा होगा आपने, कट जाती है मिट्टी। तो यही सारी चीज़ यहाँ पर होती है, इसी को बोलते हैं हाइड्रेशन वेदरिंग। अब बात करें biotic weathering की। biotic weathering कैसे होती है? देखिए biotic weathering में प्लांट्स, एनिमल्स और मैन सारे ही कंट्रीब्यूट करते हैं, ठीक है। अब प्लांट्स की बात करें, देखिए प्लांट आपने देखा होगा कि कहीं पर आपने देखा होगा कि जो पीपल का पेड़ होता है वो कहीं से भी उगने लग जाता है, किसी चट्टान में से उग रहा है, किसी आ, आ, कोई भी गाटर पटिया वगैरह में से उग रहा है, और कोई भी कहीं भी उगने लग जाता है वो, ठीक है। अब इनकी वजह से क्या होती है, जो रॉक्स होती है ना, अब ये तो हमने यहाँ पर एग्जांपल देखे छोटे-छोटे इलाकों में, ठीक है, मगर वहीं पर बड़े-बड़े एरियाज़ में ऐसे जो पेड़्स हैं वो रॉक्स में से निकलते हैं, सीधे ही रॉक्स में से निकलते हैं, ठीक है। अब इन इन पेड़ों की वजह से ये जो रॉक्स हैं ना आपस में इनके में दरार आ जाती है, ठीक है। जब दरार आ जाती है तो इसी से तो वेदरिंग चालू होती है, यहीं से वेदरिंग चालू होती है, तो इसी को बोलते हैं biotic weathering बाय प्लांट्स, ठीक है। अब एनिमल्स की बात कर लेते हैं। एनिमल्स आपने नाम सुना होगा, अर्थवर्म, रैट्स, रैबिट्स, टर्माइट्स, ये कहीं ना कहीं मिट्टी के अंदर चले जाते हैं, मिट्टी को बहुत खोखली कर देते हैं। खोखली करने के बाद क्या करते हैं, जब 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 भी कोई वेदरिंग एजेंट, पानी हो गया, रेन वाटर हो गया, या कोई भी हवा हो गई, जब इनके कांटेक्ट में, मिट्टी के कांटेक्ट में आते हैं ना, तो मिट्टी जो खोखली हुई हुई है उसको एक जगह से उठाती है फिर दूसरी जगह पर डिपॉजिट कर देती है, ठीक है। इसी को बोलते हैं biotic weathering by animals, by animals. अब मैन कहाँ पर कंट्रीब्यूट करता है? मेनली एग्रीकल्चर में, कंस्ट्रक्शन में और हाउस कंस्ट्रक्शन में, रोड कंस्ट्रक्शन में। एक जगह से मिट्टी को हटाता, दूसरी जगह पर रखता, दूसरी जगह से हटाता, दूसरी तीसरी जगह पर रखता था। तो ऐसे तो होता है, जब भी हम अपने घरों को बनवाते हैं तो कहीं ना कहीं जो जगह खाली रह जाती है उसमें भराव करवाते हैं, मिट्टी वगैरह डलवाते हैं। अब वो मिट्टी कहाँ से आती है? उस मिट्टी को लाना, एक जगह से दूसरी जगह पर लाकर डालना, इसी को तो वेदरिंग बोलते हैं। बोलते नहीं बोलते? आप ही बताइए। हाँ, मैं आपसे आप ही से पूछ रहा हूँ, ठीक है। तो इसीलिए इसको बोलते हैं biotic weathering बाय मैन। आपको समझ में आया biotic weathering क्या होती है? ठीक है, आप ही की बुक में लिखा है ये सारी चीज़ें, ठीक है। अब चलते हैं आगे। अब आपकी बुक में एक टॉपिक है ग्रेडेशन। ग्रेडेशन का मतलब क्या होता है? एक जगह से कुछ चीज़ उठाई, दूसरी जगह पर डिपॉजिट कर दी। एक जगह से जो चीज़ उठाई है उसको बोलते हैं डिग्रेडेशन। डिग्रेड, यहाँ से डिग्रेड हो गई, हट गई, ठीक है, डिग्रेड हो गई, यहाँ से चली गई। अब वो जहाँ पर जाकर डिपॉजिट होगी ना उसको बोलते हैं अग्रेडेशन, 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 ठीक है। इसी बोलते हैं, इसे ही बोलते हैं प्रोसेस ऑफ ग्रेडेशन।
होप यू गॉट इट, समझ में आया आपको, ठीक है। इसी को बोलते हैं प्रोसेस ऑफ ग्रेडेशन। अब चलते हैं सॉइल की तरफ, ठीक है। अब सॉइल, सॉइल भाई बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है यहाँ पर टॉपिक ये जो सॉइल का, क्योंकि यहाँ से सवाल बहुत ज़्यादा बनते हैं, ठीक है। क्वेश्चंस यहाँ से आपसे बहुत ही ज़्यादा पूछे जा सकते हैं, ठीक है, कैसे भी, अ, जो क्वेश्चन है वो बन सकते हैं। अब पेरेंटल रॉक, मैंने आपको जो प्रीवियस वीडियो थी हमारी उसमें मैंने बताया था कि पेरेंटल रॉक क्या होती है, ठीक है। यहाँ पर देखिए, the parent rock gets broke into tiny pieces and is decompose slowly by physical and chemical weathering. The parent rock is also influence the rate of soil formation, the chemical composition, colour, texture, structure, material extent and fertility. ये आपको समझ में आया? मैंने आपको जब पिछली वीडियो में बताया था कि, कि ये ग्रेनाइट है, ये बसाल्ट है और ये डियोराइट है, ठीक है। अब यहाँ से वेदरिंग चालू हुई तो यहाँ पर ग्रेनाइट डिपॉजिट हो गई, एक लेयर बन गई ग्रेनाइट की, फिर दूसरी डिपॉजिट दूसरी जगह से वेदरिंग होती हुई आ रही है चीज़ें और यहाँ पर डिपॉजिट हो गई, तो ये बन गई एक बसाल्ट की लेयर, और यहाँ पर ये डियोराइट की लेयर बन गई यहाँ पर, ठीक है, वेदरिंग। अब यहाँ पर वेदरिंग का काम करें वेदरिंग एजेंट्स जैसे कि विंड, ठीक है, और जैसे कि वाटर, ठीक है, और जैसे कि करंट, ओशियन करंट, ठीक, ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, ठीक है। अब ये जो काम कर रहे हैं, यहाँ से ये जो डिपोजिशन हो रहा है ना, तो कहीं ना कहीं पेरेंटल रॉक जो है वो सॉइल की फर्टिलिटी भी तो देख रही है, ठीक है, फर्टिलिटी मेंटेन करती है, ठीक है, सॉइल की स्ट्रक्चर, सॉइल का कलर, क्योंकि बसाल्ट अलग कलर की होती है, ग्रेनाइट अलग कलर की होती है और डियोराइट अलग कलर की होती है, तो कहीं ना कहीं जो मिट्टी है इस जगह पर पाई जाएगी वो हर तरह की मिट्टी पाई जाएगी, अलग अलग उसमें कलर पाए जाएंगे, और जब भी इस पर प्रेशर पड़ जाएगा तो ये मेटामॉर्फिक रॉक में तब्दील हो जाएगी, ठीक है। अब कलर, टेक्सचर, कॉम्पोजिशन और मिनरल कंटेंट वो पेरेंटल रॉक पर ही तो डिपेंड करते हैं, ठीक है, समझ में आया आपको। तो इस यहीं पर काम होता है पेरेंटल रॉक का इस चीज़ में, ठीक है। अब रिलीफ की बात करते हैं, रिलीफ की बात करें तो देखिए यहाँ पर रिलीफ अगर देखिए मानकर चलिए, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, just a second, just a second. ये देखिए, मानकर चलिए ये है माउंड, माउंड लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है, मतलब एक उठा हुआ उभरा हुआ पर्वत सा, ठीक है। अब वहीं पर ये एक मिनट, एक मिनट, ये है माउंड लाइक स्ट्रक्चर, सॉरी, और ये है steep like structure, land surface, land surface, ठीक है, लैंड सरफेस। अब देखिए यहाँ पर कोई वेदरिंग हो रही है तो कितनी तेज़ी से जाएगी, बहुत स्लोली जाएगी ना, स्लोली जाएगी ना, क्योंकि यहाँ पर जो रिलीफ है इसका, इसका जो ऊंचाई है वो बहुत कम है, ठीक है, बहुत कम है। आपने देखा होगा जब भी कोई भी ऊंचाई अगर कम होती है, मतलब जेंटली होती है, जेंटल स्लोप होता है, तो कहीं ना कहीं जो स्पीड होती है व्हीकल की बहुत कम रहती है उसको पार करने में। वहीं पर यहाँ से अगर कुछ चीज़ आप लुढ़काओगे तो बहुत तेज़ी से नीचे आएगी, बहुत तेज़ी से, बहुत तेज़ी से आएगी, ठीक है।
अब बहुत तेज़ी से जब ये नीचे आएगी तो बहुत आगे तक भी जाएगी। अब यहाँ पर बहुत तेज़ी से नहीं है तो ये कहीं ना कहीं यहीं पर डिपॉजिट हो जाएगी। तो रिलीफ फीचर जो होता है ट्रांसपोर्ट करने में वेदरिंग एजेंट का जो काम करता है, रिलीफ फीचर बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है एक चीज़ को इन्फ्लुएंस कर ले, करने में, ठीक है। Topography of an area affect the degree of erosion. Erosion को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती है कि एक जगह पर, एक जगह पर तो ये जो रिलीफ फीचर है यहाँ पर जाकर बहुत कम डिपॉजिट और यहीं पर डिपॉजिट हुआ जा रहा है, और वहीं पर ये वाला जो स्ट्रक्चर आगे जाकर बहुत आगे जाकर डिपॉजिट कर रहा है, ठीक है। तो इरोजन को भी डिपेंड, डिपेंड करती है। अब यहाँ से जो वाटर आ रहा है तेज़ी से आ रहा है, तो तेज़ी से आ रहा है तो इसका जो सबसे ज़्यादा मटेरियल है सबसे ज़्यादा जाएगा। यहाँ पर जितने भी इसके आसपास जितने भी पदार्थ पड़े होंगे, रॉक पड़े होंगे, कोई भी मट्टी पड़ी होगी तो बहुत जल्दी वेदर्ड हो जाएगी। और वहीं पर यहाँ से जो पानी जा रहा है जेंटली जा रहा है, बहुत आराम से जा रहा है, तो वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर वेदरिंग नहीं होगी। तो कहीं ना कहीं वेदरिंग जो है जो रिलीफ फीचर है उस पर भी डिपेंड करती है, ठीक है, रिलीफ फीचर, ठीक है। यहाँ पर आपको बता दिया मैंने, topography of an area affect the degree of erosion of the parent rock material and the rate of surface run off water, ठीक है। Thus the relief affect the directly and indirectly the process involve in the soil formation, ठीक है। soil formation में भी ये कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डालती है, क्योंकि, क्योंकि यहाँ पर, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस जगह पर तो सॉइल फॉर्म हो गई बहुत जल्दी से, मगर वहीं पर इस ये तो अभी पानी चल ही रहा है ना, इस वाला जो ये जो रिलीफ यहाँ से जो अभी इरोजन हो रहा है ये तो चलेगा ही ना अभी दूर तक, ये तो आगे जाकर सॉइल फॉर्म करेगा, फिर यहाँ पर सॉइल फॉर्म करेगा जब ये भर जाएगा, ठीक है। ऐसे तो होता है ना हर जगह, तो यही सारी चीज़ें चलती हैं। तो soil formation में भी कहीं ना कहीं जो इम्पैक्ट है वो देखने के लिए मिलता है। स्टीप स्लोप, जेंटल स्लोप, दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर टाइम वेरी स्लो प्रोसेस, ठीक है, बहुत स्लो प्रोसेस होती है soil formation में, क्योंकि सॉइल फॉर्म होती है एकदम ही सॉइल फॉर्म नहीं हो जाएगी, क्योंकि बड़ी-बड़ी चट्टानें हैं, बहुत बड़े-बड़े पत्थर होते हैं, वहाँ से पानी रिस कर आ रहा है, और फिर वहाँ से कोई वेदरिंग एजेंट है वो वहाँ से स-, जो पार्टिकल्स हैं वो उठाकर दूसरी जगह डिपॉजिट कर रहा है, तब जाकर सॉइल फॉर्म होएगी। मिलियंस ऑफ ईयर्स लग जाते हैं, ठीक है, सॉइल को फॉर्मेशन में। अब जो गंजेटिक प्लेन है आपने देखा होगा, जहाँ से गंगा गुजरती है, ठीक है, जहाँ से गंगा गुजरती है, वो जो गंजेटिक प्लेन है ना, कहीं ना कहीं वहाँ पर जितनी भी एलुवियल सॉइल पाई जाती है, जो एलुवियल सॉइल है वहाँ पर, वो कहीं ना कहीं सेडिमेंट्री सॉइल है, सेडिमेंट्री रॉक वहाँ पर पाई जाती है, सेडिमेंट्री सॉइल है वो एक तरीके से, क्योंकि वहाँ पर हर तरह की पेरेंटल रॉक है उसका डिपोजिशन हुआ है। वो कहाँ से, हिमालयन से आने वाली रिवर्स ने वहाँ पर जो डिपोजिशन है वो करा है। अब ये जो एलुवियल सॉइल है इसको फॉर्म होने में बहुत सालों लगी हैं, करोड़ों साल लगी हैं। तो सॉइल का जो फॉर्मेशन है वो एक टाइम टेकिंग प्रोसेस है, ठीक है, समझ में आया आपको। अब देखिए climate, due to this this factor, this factor two different parent material may develop the same type of soil in one climate region. For example granite and sandstone have developed the sandy soil in Rajasthan, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ, इसका मतलब क्या है, ठीक है।
एक मिनट, जस्ट अ सेकेंड, मैं इसको क्लियर कर दूँ पूरा। अब देखिए यहाँ पर ये ग्रेनाइट है, ये लाइमस्टोन है। एक जगह पर तो पानी बहुत ज़्यादा है, पानी बहुत ज़्यादा, तो यहाँ पर एक तरीके से गाढ़ी सॉइल बना देंगे, अच्छे तरीके की सॉइल बना देंगे, ठीक है। और यहाँ पर अच्छा भला क्लाइमेट है, यहाँ पर ज़्यादा मतलब सत्तावन डिग्री भी नहीं पहुँचता है, ना ही ज़्यादा ठंड होती है, अच्छा क्लाइमेट है मतलब फसल वगैरह उगाने के लिए। मगर वहीं पर, वहीं पर ये दोनों पेरेंटल रॉक थी, पेरेंटल रॉक समझिएगा आप इन्हें। वहीं पर ये जो दो पेरेंटल रॉक है, अब इनकी जो वेदरिंग हुई है यहाँ से, मगर इन जो वेदरिंग एजेंट है ना, इन जो रॉक का material है, पेरेंटल रॉक का material, इन्हें कहाँ ले गए, एक ऐसी जगह जहाँ पर जो टेम्परेचर है वो 57 डिग्री सेल्सियस है, 57 डिग्री सेल्सियस है। अब यहाँ पर तो गर्मी बहुत पड़ती है, तो यहाँ पर ये जो material है वो डिपॉजिट होकर सूखा ही रहेगा, सूखा ही रहेगा, वो जमेगा नहीं। अब जब जमेगा नहीं तो सूखा ही रहेगा, जब सूखा ही रहेगा दोनों मिक्स हो जाएंगे आपस में, तो क्या क्रिएट होगा, एक तरीके से मरुस्थल का एरिया क्रिएट होगा ना। अब क्लाइमेट सबसे ज़्यादा अफेक्ट करता है सॉइल के फॉर्मेशन में। अब जो, अ, मरुस्थलीय जो क्लाइमेट है, जिन्हें, अ, गर्म जो क्लाइमेट है, यहाँ पर जहाँ पर सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ती है, तो वहाँ पर जो सॉइल होगी वो एकदम रेतीली होगी ना, सैंड की तरह, ठीक है, होगी ना। और वहीं पर अगर आप गंजेटिक प्लेन की बात करें तो वहाँ पर जो सॉइल है वो काफ़ी सही है। यहाँ पर, अ, गंजेटिक सॉइल, गंजेटिक जो प्लेन है यानी एलुवियल सॉइल वहाँ पर पाई जाती है, तो वहाँ पर अच्छे तरीके से फसल वगैरह हो सकती हैं, क्रॉप वगैरह हम उगा सकते हैं। तो कहीं ना कहीं क्लाइमेट इन्फ्लुएंस कर रहा है ना। समझ में आया आपको? नहीं आया आप वीडियो को रिपीट कर कर देखिए कि यहाँ पर भी यही सारी चीज़ें लिखी है जो मैंने अभी आपको समझाई है। तो चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए प्लांट एंड एनिमल ऑर्गेनिज्म, देखिए डेड प्लांट होते हैं और एनिमल होते हैं, कहीं ना कहीं जो ऑर्गेनिक कंटेंट होता है ना सॉइल का, उसमें बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट करते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा जो काउ का डंग है, काउ डंग और बफलो का डंग है, उसको यूज़ करते हैं एज ए फर्टिलिटी के लिए, जो खेतों में डाल दिया जाता है और जिससे कि जो सॉइल की फर्टिलिटी है उसको मेंटेन रखा जाए, ठीक है, खरपतवार के तौर पर यूज़ करते हैं, ठीक है, और फर्टिलाइज़र के तौर पर यूज़ करते हैं। तो कहीं ना कहीं जो ऑर्गेनिक कंटेंट है ना सॉइल का, मेंटेन करने के लिए इन सारी चीज़ों को यूज़ करा जाता है। आपने देखा होगा ओपन डेफिकेशन, नाम सुना ओपन डेफिकेशन, जब हमारा एक्सक्रीटा खेत में हम छोड़कर आते हैं ना, जब ओपन डेफिकेशन करते हैं तो वो जो एक्सक्रीटा है वो कहीं ना कहीं सॉइल को जो है ना फर्टिलाइज कर देता है, सॉइल को फर्टिलाइज कर देता है, क्योंकि वो एज अ फर्टिलाइज़र काम करता है खेतों में, ठीक है। फिर उस भूमि पर, उस जगह पर जो खेती अगर होगी ना तो बहुत ही मतलब अच्छी पैदावार होगी। तो यहाँ पर फर्टिलाइज़र की तरह काम करा जाता है प्लांट्स एंड एनिमल ऑर्गेनिज्म। ऐसे ही प्लांट, अभी आपने सुना होगा कि जो स्टेबल बर्निंग है दिल्ली एनसीआर के रीजन में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करती है पॉल्यूशन के लिए, ठीक है। पॉल्यूशन के लिए सबसे ज़्यादा जो रिस्पॉन्सिबल है वो स्टेबल बर्निंग है। अब वो जो स्टेबल बर्निंग है कहीं ना कहीं राइस जो क्रॉप होती है उसका जो रेजिड्यू है वो होता है, उसको जला देते हैं किसान अपने खेतों में, मगर उस रेजिड्यू को अगर ऐसा फर्टिलाइज़र के तौर पर यूज़ करा जाए, उसमें कुछ केमिकल कॉम्पोजिशन डाल दी जाए और वहाँ पर फिर उनको एज अ फर्टिलाइज़र यूज़ कर लिया जाए तो कहीं ना कहीं जो फसल की जो पैदावार है वो बहुत ज़्यादा हो जाएगी ना। तो ऐसी ही चीज़ें यहाँ पर होती हैं। अब ह्यूमस क्या होती है? ह्यूमस मतलब पानी की जो मात्रा है। आपने देखा होगा सर्दियों में, विंटर सीजन में क्या होता है कि सर्दियाँ पड़ती हैं और कोल्ड पड़ जाता है, फॉग क्रिएट हो जाती है, ठीक है, फॉग क्रिएट हो जाती है। तो उस समय पर क्या होता है, जो ओस है ना, ओस यानी concentration of water in the air, in the air is more, that is called humus, ठीक है। यहाँ पर, वहाँ पर जब, जहाँ पर, अ, जो वाटर की कॉन्सेंट्रेशन हवा में बहुत ज़्यादा होगी ना, नमी बहुत ज़्यादा होगी, नमी को बोलते हैं ह्यूमस, ठीक है। वो जो नमी है उसी को बोलते हैं ह्यूमस, आप समझ गए। तो कहीं ना कहीं जहाँ पर जो नमी है ज़्यादा है, सॉइल में अगर नमी ज़्यादा है, नमी सही है अच्छी मात्रा में, तो वहाँ पर फसल भी अच्छी होती है, ठीक है। इसीलिए नमी लाने के लिए तो वहाँ पर उनको, अ, खेती वगैरह में पानी लगाया जाता है। तो आप समझ रहे हैं ना मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो यही चीज़ें यहाँ पर कहीं ना कहीं जो सॉइल के फॉर्मेशन में और सॉइल की फर्टिलिटी को मेंटेन करती हैं, ठीक है। अब ये जो है ह्यूमस जो है यानी सॉइल की जितनी भी फर्टिलिटी है वो कहीं ना कहीं वाटर की जो कैपेसिटी है एनहेंसर की, यानी, अ, सॉइल की जो वाटर रिटेंशन कैपेसिटी है उसको भी बढ़ा देती है, ठीक है। अब चलते हैं आगे, अब आगे बात करते हैं सॉइल कॉम्पोजिशन के बारे में, ठीक है, अभी बात करेंगे, ठीक है, just a second. Soil erosion, देखिए यहाँ पर soil profile की अगर बात करें तो इस प्रकार की सॉइल होती है, ठीक है। ये जो आपको दिख रही है इस प्रकार की सॉइल होती है। यहाँ पर आप ये लेवल देख रहे हैं ओ, ए, ई और ये बी है, ये आर है और ये सी है, ठीक है। ये कॉम्प, ये जो लेवल देख रहे हैं आप, अब ये जो लेवल है ना ओ ए ई, इसको बोलते हैं जोन ऑफ लीचिंग। जहाँ पर अगर कोई भी चीज़ है, यहाँ पर अगर कोई भी मर जाता है या कोई भी एक्सक्रीटा वगैरह करके जाता है, अगर कुछ भी पानी वगैरह गिरता है तो वो लीच होकर नीचे जाता है। कोई भी केमिकल कॉम्पोजिशन अगर यहाँ पर हो रही है सरफेस पर तो वो कहीं ना कहीं परकोलेट होकर नीचे जाएगी, लीचिंग करेगी, यानी रिसना, रिसना बोलते हैं इसे। इसको बोलते हैं टॉप सॉइल, टॉप सॉइल बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ भी चीज़ होगी वो नीचे जाएगी, ठीक है। पानी वगैरह अगर बरसात वगैरह हुई तो वो सारा का सारा नीचे जाएगा, ठीक है, नीचे इकट्ठा होता है। आपने सुना होगा ग्राउंड वाटर लेवल, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर ह्यूमस बहुत ज़्यादा होती है, यहाँ पर ह्यूमस बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि यही सन के कांटेक्ट में रह-, रहती है और यहीं पर वर्षा हो रही है, यहाँ पर रेन हो रही है, तो यहाँ पर तो ह्यूमस बरकरार रहेगी ना। फिर ये क्या करेगी, यहाँ पर कोई भी चीज़ होगी वो पार्शियली डिकम्पोज हो जाएगी। डिकम्पोज यानी अगर कोई भी चीज़ आप डालते हो, अगर कोई भी मर गया है, कोई भी जीवान, कोई भी जीव मर गया है, उसको आप यहीं पर डाल देते हैं तो वो पार्शियली डिकम्पोज हो जाएगा, ठीक है, और पार्शियली वो अंदर दब जाएगा, जिससे कि फोसिल्स क्रिएट होते हैं, फोसिल्स फ्यूल जो हमारे क्रूड ऑयल वगैरह हैं वो ही क्रिएट होते हैं, ठीक है। वो ऐसे ही क्रिएट होते हैं जब पार्सली कोई भी जो जीव वगैरह है वो दब जाता है और मर जाता है और दब जाता है ज़मीन में, तो वही आगे चलकर करोड़ों साल बाद फोसिल्स फ्यूल के तौर पर काम करता है, ठीक है। अब यहाँ पर ऑर्गेनिक मैटर भी अच्छा खासा पाया जाता है और क्लाइमेट भी यहीं से इन्फ्लुएंस होता है, ठीक है।
अब इस ये जो ऑर्गेनिक जो कंटेंट है यहाँ पर मेंटेन करने के लिए ये सारी चीज़ें भी काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल हैं, ठीक है, ये भी चीज़ आपको याद रखनी है। बी जो लेवल है इसको बोलते हैं सब सॉइल, ठीक है, सॉइल होराइजन अभी हम पढ़ेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर वेदर्ड पेरेंटल मटेरियल पाया जाता है, जो रॉक्स हैं, जो पेरेंटल मटेरियल पुरानी रॉक है, यानी एक्चुअल में जो मटेरियल है जहाँ से, अ, जहाँ से वेदरिंग हो होकर चीज़ें आगे जाती हैं। अब यही ऊपर आ जाती हैं कहीं कहीं पर और यही कहीं कहीं पर नीचे हैं, मगर नीचे तो हमारे अर्थ के क्रस्ट में तो अभी भी पेरेंटल मटेरियल ही पाया जाएगा ना, ठीक है। तो और यहाँ पर बड़े बड़े पत्थर पाए जाते हैं, बिग बिग बाउल्डर्स, ठीक है। अब ये जो है ये है bed rock, weathered layer compact, compact metamorphic बोल देते हैं इस, इसे, ठीक है। अब देखिए यहाँ को, इसको अब, अब हम डिटेल में पढ़ लेते हैं कि ओ लेवल पर, ए लेवल पर, ई लेवल पर, बी लेवल पर, सी लेवल पर, आर लेवल पर क्या पाया जाता है, ठीक है। कोई भी सब्सटेंस यहाँ पर गिरेगा तो वो नीचे जरूर जाएगा, ठीक है। इसी को बोलते हैं लीचिंग। लीचिंग आपको समझ में आ गया। टॉप सॉइल है, सारे सारे के जितने काम होते हैं, जितने भी चीज़ें होती हैं वो सब टॉप सॉइल पर ही होते हैं, ठीक है। ह्यूमन का रहना, यहाँ पर क्रीमेट करना किसी को, या ओपन डेफिकेशन करना, या कोई भी एक्टिविटी होती है वो सब टॉप सॉइल पर होती है। मैंने यहाँ पर आपको एक इंसान भी बनाकर दिखाया है, ठीक है। अब देखिए ओ होराइजन एक सरफेस है, ठीक है। यहाँ पर सारे के सारे पार्शियली ऑर्गेनिक मैटर पाए जाते हैं। डिकम्पोज अगर कोई भी होगा तो पार्शियली डिकम्पोज होता है, बाकी सारे नीचे चले जाते हैं लीच कर कर, ठीक है। अब ए होराइजन टॉप सॉइल है, यहाँ पर ह्यूमंस रहते हैं, लिविंग क्रिएचर रहते हैं और ऑर्गेनिक मैटर। ओ देखिए ये है ओ, ठीक है। अब ई जो है ये है जोन ऑफ लीचिंग, यहाँ से सारे का सारा मटेरियल है वो डाउनवर्ड चला जाता है, ठीक है। ये है ई, ई यहाँ से कुछ भी नहीं रुकेगा, सब नीचे चला जाएगा, ठीक है। अब देखिए बी, ये सब सॉइल है, यहाँ पर आयरन, एल्युमिनियम और जो अदर कंपोनेंट्स हैं वो भी यहाँ पर पाए जाते हैं, जैसे कि क्ले वगैरह, सारी की सारी टाइप की सॉइल वगैरह यहाँ पर पाई जाती हैं। कोई भी सामान अगर यहाँ पर रह रहा है ए और ओ में, वो ए ओ ई में, तो वो सारा लीच होकर सीधा का सीधा यहीं पर इकट्ठा हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर इकट्ठा इसलिए होगा कि ये सबसे ज़्यादा फर्टाइल भी होती है, ठीक है। यहाँ पर इकट्ठा इसलिए होगा क्योंकि नीचे तो जा ही नहीं पा रहा है ना, नीचे तो पेरेंटल रॉक्स हैं, ठीक है। समझ में आ रहा है आपको। अब ये जो सी है ये वेदर्ड पार्ट पेरेंटल मटेरियल है, यहाँ पर जो मटेरियल है ना वो पार्शियली ब्रेकडाउन होता है, यहाँ पर पार्शियली ब्रेकडाउन हमें देखने के लिए मिलता है, ठीक है। और जो लास्ट पार्ट है वो है होराइजन बेड रॉक, जो हमारी नीचे की बेड रॉक्स हैं, ठीक है, जो एकदम ठोस पदार्थ है, मेंटल वाला, ठीक है। मेंटल तो आप जानते ही हैं ना, अर्थ के क्रस्ट का एक पार्ट। तो ये चीज़ आपको समझ में आएगी। सोइल का जो जितना भी प्रोफाइल है, होराइजन है, जितनी भी सारी चीज़ें हैं, ये आपकी बुक में भी दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से हम सॉइल की जो प्रोफाइल है वो अच्छे तरीके से रीड कर पाते हैं, जान पाते हैं कि सॉइल के बारे में आखिर है क्या चीज़ें, ठीक है। अब चलते हैं आगे।
अब अगर आगे हम बात करें तो आगे आता है हमारा सॉइल इरोजन, ठीक है। यही सॉइल इरोजन कैसे होते हैं, इरोजन और वेदरिंग, ठीक है, कहीं ना कहीं आप दोनों को सिमुलेट कर सकते हैं, जान सकते हैं। सॉइल इरोजन में विंड, विंड सबसे ज़्यादा काम करती है, ठीक है। विंड, देखिए विंड अगर यहाँ पर टकरा रही है ना तो यहाँ से पर मटेरियल उठाएगी और दूसरी जगह जाकर डिपॉजिट कर देगी, ठीक है। यहाँ से उठाएगी, यहाँ से उठाएगी, दूसरी जगह जाकर डिपॉजिट कर देगी। तो रॉक का जो स्ट्रक्चर होता है ना, कहीं ना कहीं उसमें बहुत ज़्यादा चेंजेस लेकर आती हैं विंड्स। तो ऐसे ही विंड कहीं ना कहीं कैरी कर रही है, एज अ एजेंट काम कर रही हैं वेदरिंग का भी, ठीक है। वेदरिंग होती है यहाँ से मटेरियल को ले जाना है दूसरी जगह पर इकट्ठा कर देना, इरोजन होता है भी यही, इरोजन भी यही है, ठीक है। देखिए अगर नहीं प-, जानते आप तो देखिए winds carry away vast quantity of fine soil particles and sand from desert and spread it over adjoining cultivated land and thus destroy their fertility. Wind सूखे, सूखे जो मटेरियल, सूखी जो रॉक्स हैं उन्हीं को तो लेकर जाएंगे। अब अगर कोई भी कल्टिवेटेड सॉइल है, कल्टिवेटेड सॉइल है, वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कल्टीवेशन भी चल रहा है। अब वहाँ पर अगर कोई भी सूखी सॉइल ले जाकर रख देंगे तो कहीं ना कहीं जो सॉइल की फर्टिलिटी, जो इसमें ह्यूमस का कंटेंट है वो कहीं ना कहीं डिस्ट्रॉय कर देगा। ड-, डेजर्ट जो, अ, सॉइल होगी, यानी सॉइल हवा के साथ आया हुआ जितना भी सूखा मटेरियल है वो जो यहाँ पर ह्यूमस प्रेजेंट है उसको सोख लेगा, और जो यहाँ की जो मटेरियल की मिट्टी है, यहाँ की जो सॉइल है, उसकी जो फर्टिलिटी कंटेंट है उसको भी कम कर देगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, मैंने ऑलरेडी डाल रखी हैं। It takes place in and around all desert regions in the world, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर इरोजन काफ़ी प्रकार के होते हैं, शीट इरोजन, रिल इरोजन और गली इरोजन। शीट का मतलब पूरी की पूरी शीट गायब हो जाती है, ठीक है, और रिल का मतलब छोटी-छोटी गलियाँ सी बन जाती हैं, छोटी-छोटी नालियाँ सी बन जाती हैं जहाँ से पानी रिसता है, और उसके पानी के साथ यहाँ पर क्या होता है कि ये वाटर के साथ वाटर एजेंट यहाँ पर काम कर रहा है, ठीक है, वाटर, ठीक है। यहाँ पर वाटर क्या करता है, पूरी की पूरी जो शीट है वो गायब कर देता है। आपने देखा होगा जब भी टाइड आते हैं, टाइड क्या होता है, टाइड एक तरह का फिनोमिना है, ठीक है, जो कि मून और सन के द्वारा अट्रैक्ट होता है, जो धरती पर देखने के लिए मिलता है। जब टाइड भी आते हैं, टाइडल एक्टिविटी होती है, तो वहाँ पर पानी की लहरें बहुत ऊंची ऊंची उठ जाती हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है कि उन पानी की लहरों से, लहरों से क्या होता है कि पानी की लहरें कहीं ना कहीं पूरी की पूरी कभी-कभी ज़मीन को ही काट देती हैं, पूरा का पूरा पहाड़ गिरा देती हैं। तो यहाँ पर टाइडल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है, तो इसको बोलते हैं शीट इरोजन, ठीक है। वहीं पर अगर छोटा-छोटा पानी की जो पानी बह रहा है तो वो कहीं ना कहीं छोटी-छोटी नालियाँ क्रिएट करता है, इसको बोलते हैं रिल इरोजन, ठीक है। और जब ये नालियाँ, ये जो नालियाँ बड़ी अपना शेप ले लेते हैं उसको बोलते हैं गली इरोजन, ठीक है। अब इरोजन समझ में आ गया, यहाँ पर आपको वाटर जो एजेंट है वो काम करता हुआ दिख रहा है, ठीक है। अब देखिए इरोजन देख लिया, वेदरिंग देख लिया, सारी चीज़ देख ली। अब भाई कंजर्वेशन के लिए तो बात कर लें। अब देखिए कंजर्वेशन के तौर पर आपके जो एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि आखिर what are those method through which we can conserve the soil. अब ऐसे कौन से मेथड्स हैं? आप फॉरेस्ट लगाइए, ठीक है, या फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट कीजिए। कोई भी अगर जंगल है तो उसको काटिए मत। कहीं ना कहीं अगर आप जंगल काट देंगे तो कहीं ना कहीं जो पेड़ों की जड़ें हैं वो सॉइल को जकड़ कर रखती हैं, मिट्टी को जकड़ कर रखती हैं। अब वहाँ पर मिट्टी है और फिर पेड़ नहीं है सॉइल को जकड़ने, मिट्टी को जकड़ने के लिए, तो क्या होगा, अगर कोई भी मटेरियल पानी बहकर आ रहा गया ना वहाँ पर, अगर वर्षा हो गई तो वो जो मिट्टी है ना बह जाएगी, बह जाएगी, हो गया ना सॉइल इरोजन। तो यहाँ पर हमें फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है। अफॉरेस्टेशन, जितना भी हम पेड़ लगा सकें पेड़ लगाने चाहिए। फ्लड को कंट्रोल करना चाहिए थ्रू टेकिंग अप्रोप्रिएट मेजर्स, जैसे कि अर्ली वार्निंग सिस्टम, फ्लड को कंट्रोल किया जा सकता है अर्ली वार्निंग सिस्टम से, ठीक है। फ्लड तो बारिश की वजह से ही आएगी ना, जब नदियाँ फुल हो जाती हैं तो हम चेक डैम कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, ठीक है, फ्लड को कंट्रोल करने के लिए। और दूसरा क्या हो सकता है फ्लड को कंट्रोल करने के लिए, और आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर, ठीक है। और इनकेस अगर फ्लड वगैरह आ भी जाती है तो उसको चेक करने के लिए, यानी उसको लिए एकदम रेस्पॉन्सिव टीम तैयार रहनी चाहिए, ताकि वहाँ पर जितने भी जो लोग हैं, विक्टिम्स हैं, उनको बचाया जा सके और जितने भी रिलीफ पैकेट्स हैं उनके बीच में बांटे जा सकें, मेडिसिन्स वगैरह, खाना वगैरह, ठीक है। अब ग्राजिंग, जो भैंसें वगैरह चरती हैं, भेड़ वगैरह चरते हैं, उस चीज़ को कंट्रोल करना चाहिए। उस चीज़ को, जैसे कि पहाड़ों के इलाकों में आपने देखा होगा टेरेस फार्मिंग होती है, टेरेस फार्मिंग होती है, मगर पहाड़ों पर भी भेड़ वगैरह चढ़ चरते हैं। अब भेड़ वगैरह जब पहाड़ वगैरह पर चरेंगे तो यहाँ की जो घास है वो कहीं ना कहीं चली जाएगी उनके साथ, उनके पेट में, ठीक है। अब इससे क्या होगा, यहाँ की जो सॉइल है वो बहुत नम हो जाएगी और सॉफ्ट हो जाएगी। तो अब, अब कभी भी फिर ये वाटर के कांटेक्ट में आएगी तो यहाँ पर इरोजन हमें देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। अब बिल्डिंग, कंस्ट्रक्शन ऑफ बंड्स और obstruction is applied in lands affected gully erosion, ठीक है। अब कंस्ट्रक्शन वगैरह भी बहुत ज़्यादा, आप बिल्डिंग वगैरह खड़े करें तो अच्छे तरीके से कीजिए, सारी चीज़ें नाप तोल कर, ठीक है। टेरेस फार्मिंग, ठीक है, टेरेस फार्मिंग आप कंटिन्यू कर सकते हैं डायरेक्टली, ठीक है। To conserve poorly develop thin soil in mountain slopes, ठीक है। और क्रॉप रोटेशन, एक ही पर्टिकुलर क्रॉप अगर एक जगह पर आप लगाए जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं वो भी सॉइल की फर्टिलिटी और जो ह्यूमस का कंटेंट है ना उसको कम कर देता है और सॉइल की फर्टिलिटी पर बहुत ज़्यादा इंपैक्ट डालता है और सॉइल को जो है ना बैरन बना दिया जाता है। जो अगर आप मोनो क्रॉप कल्चर प्रैक्टिस करते हैं, आपको जो क्रॉप है वो रोटेट करते रहना चाहिए। एक पर्टिकुलर क्रॉप एक सीज़न में लगा लिया, दूसरी पर्टिकुलर क्रॉप दूसरे सीज़न में लगा लिया, तो ऐसे क्रॉप का रोटेशन हो जाना चाहिए। या आप मल्टी क्रॉप या मल्टी क्रॉप कल्चर भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, एक साथ दो तीन क्रॉप्स को अप्लाई कर सकते हैं और वहाँ पर वीड वगैरह को रोकने के लिए जो वीडिसाइड होते हैं उनको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब कोई भी अगर एक बैरन लैंड है, कोई भी कोई भी एक बेकार सी लैंड है, तो उसको रिक्लेम भी किया जा सकता है थ्रू अप्लाइंग सर्टेन you know traditional methods, like कोई भी चीज़ें, ठीक है, जैसे कि अगर आप कोई भी एक बैरन लैंड है तो उसमें जोतने के लिए उसे जो है ना, जो आज के ज़माने में एग्रीकल्चरिस्ट है उनके द्वारा उसे चेक करा जा सकता है, तो उसके लिए कुछ ना कुछ सॉल्यूशन निकाल कर लेकर आया जा सकता है और उसे कल्टीवेशन लैंड में कन्वर्ट, कल्टीवेटेड लैंड में कन्वर्ट किया जा सकता है। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं हम सॉइल को कंजर्व कर सकते हैं। तो ये थी वीडियो सेकंड, सॉरी सेकंड पार्ट की सेकंड वीडियो। तो यहाँ पर हमने सेकंड पार्ट पूरा कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है, ऑलमोस्ट एक घंटे से ऊपर का है, ठीक है। आपको वीडियो कैसे लगी do let me know in the comment box, और if you really like it तो लाइक द वीडियो और Subscribe the Channel, ठीक है। आज की वीडियो में फ़िलहाल के लिए इतना ही, फिर मुलाकात होगी तीसरे चैप्टर के साथ। तीसरा चैप्टर पढ़ेंगे अब हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है, तो उसमें मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।